हाय दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है मूल्यांकन तथा मापन में अंतर। तो सबसे पहले सूचना, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको जो है मैं कोई भी वीडियोस अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। बगल में आपको बेल का आइकन दिख रहा है, इस पर प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के बाद लाइक कीजिए, फिर उसको शेयर कीजिए। शेयर करके हर हर एक इंसान तक पहुँचाइए जो टेट, CTET या NET का एग्ज़ाम देने जा रहा है। तो हम बात करते हैं मूल्यांकन की, ठीक है। तो मूल्यांकन के द्वारा यह निश्चित किया जाता है कि योग्यता अथवा गुण की संख्यात्मक तथा गुणात्मक मात्रा उपयुक्त है अथवा नहीं, ठीक है। और मापन जो होता है उसमें मापन के द्वारा किसी योग्यता अथवा गुण की मात्रा को ज्ञात किया जाता है। और मापन जो होता है वो संख्यात्मक तथा गुणात्मक दोनों हो सकता है। दूसरा अंतर है, मूल्यांकन में भविष्यवाणी सार्थकता के आधार पर कर सकते हैं क्योंकि इसमें उसके समस्त पहलुओं का ज्ञान प्राप्त कर लिया जाता है। और मापन में क्या होता है, मापन के आधार पर भविष्यवाणी सार्थकता के साथ नहीं की जा सकती है। मूल्यांकन जो है निरंतर चलता रहता है, मापन का कोई निश्चित समय सीमा नहीं होता है, ठीक है। अगला अंतर है, मूल्यांकन में रम, धन और समय की अधिक आवश्यकता होती है क्योंकि इसमें अनेक परीक्षाओं का निर्माण, प्रशासन और विश्लेषण सम्मिलित है। सही बात है, अगर मूल्यांकन करेंगे तो उसके लिए हमें एग्जाम्स कंडक्ट करने पड़ेंगे, उसका इवैल्यूएशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो इनमें तमाम खर्चे आएंगे। तो मापन जो है, मापन में धर्म, धन तथा समय की आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि इसमें परीक्षाएं कम होती हैं। अगला अंतर है, मूल्यांकन का कार्य लक्ष्यों के निष्कर्ष निकालना है, ठीक है। मापन का कार्य जो साक्ष्यों को एकत्रित करना है। मूल्यांकन एक साध्य है, मापन एक साधन है। मूल्यांकन में संपूर्ण व्यक्तित्व की परीक्षा ली जाती है। किसी का मूल्यांकन करने के लिए उसकी शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक तथा अन्य पक्षों की परीक्षा लेनी पड़ेगी, तभी उसका मूल्यांकन किया जा सकता है। इसलिए मूल्यांकन की कोई कई परीक्षाएं सम्मिलित होती हैं। और मापन में देखते हैं, मापन में कुछ भी परीक्षाएं ली जा सकती हैं, ठीक है, जिसका उद्देश्य वर्तमान आवश्यकताओं की पूर्ति करना है तथा व्यावसायिक रुचि की परीक्षा तथा गणित की परीक्षा, ठीक है।
मूल्यांकन के आधार पर निश्चित धारणा बनाने में सफलता मिलती है। मूल्यांकन में सभी परीक्षाएँ सम्मिलित रहती हैं तथा इसके आधार पर हम किसी भी विद्यार्थी के विषय में निश्चित धारणा बना सकते हैं। उदाहरण के लिए मूल्यांकन में सभी परीक्षाओं के अंक उपलब्ध रहते हैं तथा इनका योग करके जो छात्र समस्त विषयों के योग के आधार पर सबसे अधिक अंक प्राप्त करता है, वह सबसे योग्य है तथा इसकी सार्थकता योग्य मानी जाती है, क्योंकि सभी पक्षों में परीक्षा देने के बाद उसका क्रम पहला आता है। ठीक है, और मापन में क्या होता है? मापन के आधार पर निश्चित धारणा नहीं बनाई जा सकती है। मापन में कुछ ही परीक्षाएँ सम्मिलित होती हैं तथा अधिकांश परीक्षाएँ इनमें सम्मिलित नहीं रहती हैं, अतः इसके आधार पर हम निश्चित धारणा नहीं बना सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि कोई विद्यार्थी संस्कृत विषय में सबसे अधिक अंक प्राप्त करता है तो हम यह नहीं कह सकते हैं कि वह कक्षा का बुद्धिमान है, क्योंकि वो अदर सब्जेक्ट में ज़ीरो है। तो केवल संस्कृत में नंबर पाने से तो वो सबसे श्रेष्ठ तो हो नहीं जाएगा पूरी कक्षा में। अगला अंतर है, मूल्यांकन उद्देश्य पर आधारित होता है, मापन जो होता है वो पाठ्य वस्तु पर आधारित होता है। मूल्यांकन मापन का शैक्षिक लाभ मूल्यांकन के द्वारा ही संभव है, ठीक है। अब मापन के बिना मूल्यांकन की का कार्य वैज्ञानिक नहीं हो सकता है, ठीक है। ओके दोस्तों, धन्यवाद। एक बार फिर आपको बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और वीडियो मिस ना कर पाएँ आप एक भी। लाइक करें, शेयर करें, शेयर करके टेट CTET NET के एग्ज़ाम देने वाले स्टूडेंट तक पहुँचाएँ। ओके, धन्यवाद।